निजी अस्पतालों के लिए उन्होंने इस बजट में कोई ऐसा प्रावधान नहीं रखा है कि उन्हें कितना रियम्बर्समेंट किया जाएगा, कब किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, कोई मैकेनिज्म नहीं है। सरकार के साथ जो हमारा पुराना जो अनुभव है वो इतना ख़राब है, राज्य में नया निवेश नहीं आएगा निजी क्षेत्र में। बाईस हज़ार करोड़ के जो प्रोजेक्ट हैं वो राजस्थान में आने थे, सभी निवेशकों ने अपने जो प्रोजेक्ट्स थे वो ठंडे बस्ते में डाल दिए। सरकार में बैठे ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनको प्रैक्टिकल नॉलेज जीरो है, उनको ग्राउंड रियलिटी के बारे में कोई जानकारी नहीं है। मैं डॉक्टर राजशेखर यादव हूँ, स्टेट कन्वीनर Upchar. Upchar is United Private Clinics and Hospital Association of Rajasthan.
इस बिल में जो राइट टू हेल्थ बिल आ रहा है, इस बिल में आपकी क्या क्या आपत्तियाँ हैं?
आपत्तियां तो इतनी सारी हैं कि यदि बताने लगूंगा तो सुबह से शाम हो जाएगी। मोटे तौर पे जो सबसे मुख्य आपत्ति हमारी ये है कि जो हेल्थ होता है वो स्टेट सब्जेक्ट है, यानी राज्य सरकार की ये जिम्मेदारी है कि अपने नागरिकों को अपने संसाधनों से और अपने बजट के हिसाब से triple A Q compliant health care services दे, यानी हेल्थ केयर सर्विसेज जो कि एसेसिबल हैं, एक्सेप्टेबल हैं, अफोर्डेबल हैं, क्वालिटी कॉम्प्लायंट हैं और इक्विटी के हिसाब से हैं। तो राज्य सरकार अब ये जिम्मेदारी निजी अस्पतालों में डालना चाह रही है और निजी अस्पतालों के लिए उन्होंने इस बजट में कोई ऐसा प्रावधान नहीं रखा है कि उन्हें कितना रियम्बर्समेंट किया जाएगा, कब किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, कोई मैकेनिज्म नहीं है। यदि ये चिरंजीवी के भरोसे लाना चाह रहे हैं तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि राजस्थान में चार हज़ार प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं और उन, उनमें से मात्र तेरह सौ अस्पताल हैं वो चिरंजीवी योजना से संबद्ध हैं। तो बाकी अस्पतालों का पुनर्भरण कैसे होगा, कितना होगा, और राज्य सरकार के साथ जो हमारा पुराना जो अनुभव है वो इतना ख़राब है इन योजनाओं को लेकर।
सर, आप हमें बताएं, जो चिरंजीवी योजना है उसके अंदर सारी बीमारियों का उपचार के लिए है या कुछ ही है इसमें क्या?
बिल्कुल, चिरंजीवी योजना में अधिकांश बीमारियां हैं, लेकिन राज्य सरकार ने बहुत चतुराई से बहुत से ऐसे पैकेजेस, तीन सौ से ज़्यादा पैकेजेज हैं वो सरकारी अस्पतालों के लिए रिजर्व किए हैं। जैसे नॉर्मल डिलीवरी, नॉर्मल डिलीवरी के लिए यदि कोई प्रसूता प्राइवेट अस्पताल में जाती है तो उसको वहाँ पेमेंट देना पड़ेगा, उस अस्पताल की फ़ीस देनी पड़ेगी। लेकिन सर, सरकारी अस्पताल में जाती है तो सरकारी अस्पताल में डिलीवरी के बाद उसके वैलेट में से वो पैसे कटेंगे। यदि डिलीवरी का पैकेज मान लीजिए साढ़े सात हज़ार है तो राज्य सरकार को साढ़े सात हज़ार मिलेंगे डिलीवरी करवाने के। तो ऐसी बीमारियां जो इनके जिला अस्पतालों में, जो सी एच सीज़ पे, जो मेडिकल कॉलेजेस में ईजीली मैनेज हो सकती हैं, वो पैकेजेस और बल्क में होते हैं। जैसे डिलीवरी लाखों की संख्या में हर साल डिलीवरी राजस्थान में होती है, वो सारा पैसा इन्होंने अपने अस्पतालों को सुदृढ़ करने के लिए रिजर्व कर लिया। निजी अस्पतालों को जो पैकेज दे रखे हैं वो हाई एंड पैकेज दे रखे हैं, ऐसे पैकेजेस जिनमें इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा लगता है, जिसमें कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट ज़्यादा होती है, ज़्यादा बड़े स्पेशलिस्ट और सुपर, सुपर स्पेशलिस्ट की ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो ऐसे पैकेजेस उन्होंने प्राइवेट अस्पतालों के लिए रिजर्व रखे हैं। तो ये अन्याय है। और ऐसे पैकेजेस जिनमें जो दोनों के लिए ओपन है उनके रेट्स भी सेम रखे गए हैं। आश्चर्य की बात यह कि सरकारी अस्पतालों में जो स्टाफ का खर्चा है, डॉक्टर्स की सैलरी है, नर्सिंग स्टाफ की सैलरी है, बिजली पानी का खर्चा है, वो सरकार यानी हम करदाता वहन करते हैं।
तो फिर इस बिल से निजी क्षेत्र में क्या असर पड़ेगा?
निजी क्षेत्र तो का अस्तित्व संकट में है, निजी चिकित्सकों पे आजीविका का संकट है, क्योंकि निजी अस्पतालों पे जब ये ज़िम्मेदारी फ्री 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 थोपी जाएगी और उसके पुनर्भरण की कोई समुचित व्यवस्था नहीं होगी तो निजी अस्पतालों के सामने आर्थिक संकट होगा, वो अपनी गुणवत्ता नहीं बचा पाएँगे, राज्य में नया निवेश नहीं आएगा निजी क्षेत्र में। मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि 2022 में जब हेल्थ समिट हुई थी यहाँ पे, तो उसमें सत्ताईस हज़ार करोड़ के जो प्रोजेक्ट हैं वो राजस्थान में आने थे, लेकिन जब से ये राइट टू हेल्थ बिल की जो शुरू हुआ है, विसंगतियाँ शुरू हुई हैं, तब से उन सभी निवेशकों ने अपने जो प्रोजेक्ट्स थे वो ठंडे बस्ते में डाल दिए हैं। तो राजस्थान में अब निजी क्षेत्र में स्वास्थ्य में निवेश बंद होगा, जो एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल्स हैं उन पे अस्तित्व का संकट है, वो अधिकतर बंद हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अस्पताल में आने वाला हर मरीज कहेगा कि मैं इमरजेंसी हूँ। रात के दो बजे यदि कोई पेट दर्द का मरीज आता है तो वो भी कहेगा मैं इमरजेंसी हूँ। और अस्पतालों में डॉक्टर्स के साथ, नर्सिंग स्टाफ के साथ, वहाँ जो पैरामेडिक्स के साथ काम, काम करते हैं, उन सभी के साथ हिंसा की घटनाएँ बढ़ेंगी।
तो आपको क्यों लगता है कि इस बिल से हिंसाएँ, हिंसा बढ़ेगी?
बिल्कुल, मैं बताना चाहूँगा कि इमरजेंसी जो इन्होंने डिफाइन की है उसमें चार कैटेगरीज तो रखी हैं अभी से। एक तो इन्होंने रखा है कि एक्सीडेंट, जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट होते हैं, दूसरा एनिमल बाइट, तीसरा स्नेक बाइट, चौथा ऑब्स्टेट्रिक यानी जो प्रसूति से संबंधित जटिलताएँ या बीमारियाँ होती हैं। इसके अतिरिक्त इन्होंने एक लाइन लिखी है कि रेस्ट ऑफ द इमरजेंसी, बाकी इमरजेंसीज आगे चल के स्टेट हेल्थ अथॉरिटी डिसाइड करेगी। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या हार्ट अटैक इमरजेंसी नहीं है? क्या पैरालिसिस किसी को होता है वो इमरजेंसी नहीं है? क्या नाक में से ब्लीडिंग होती है किसी को, एपिस्टेक्सिस वो इमरजेंसी नहीं है? किसी को खून की उल्टी आती है वो इमरजेंसी नहीं है? तो ये सारी बीमारियाँ अल्टीमेटली इमरजेंसी में आएँगी, ये तो आएँगी ही आएँगी। और पेशेंट जिसको इमरजेंसी बताएगा, रात को उसको पेट में दर्द हो गया तेज, रात को सिर दर्द हो गया उसको और अस्पताल में आया, वो भी कहेगा कि मैं इमरजेंसी हूँ, वो भी कहेगा कि अब तो सरकार ने मुझे स्वास्थ्य का अधिकार दे दिया है, मेरा इलाज भी करो और वो भी मुफ्त करो, सरकार आपको जो देती है जब देती है तब आप उनसे लो। तो इससे
तो आप कैसे डिफाइन कर पाएँगे या सरकार कैसे डिफाइन कर रही कि इसमें जो भी आ रहा है वो इमरजेंसी केस है या नॉर्मल केस है?
सरकार में बैठे ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनको प्रैक्टिकल नॉलेज जीरो है, उनको ग्राउंड रियलिटी के बारे में कोई जानकारी नहीं है, केवल थ्योरेटिकल इन्होंने सरकार को खुश करने के लिए, सरकार के वोट बैंक को मजबूत करने के लिए एक बिल बनाया है और इनको जो ग्राउंड लेवल पे जानकारी नहीं है कि इस बिल से कितनी विसंगतियाँ, कितनी हिंसा की घटनाएँ बढ़ेंगी।
तो आने वाले समय में इस बिल को लेकर आपको क्या लगता है कि दूरगामी परिणाम क्या हो सकते हैं इसके?
दूरगामी परिणाम तो मैंने अभी आपको बताया, अस्पतालों में हिंसा की घटनाएँ बढ़ेंगी, राजस्थान का निजी स्वास्थ्य क्षेत्र है वो तबाह हो जाएगा, उसमें नया निवेश नहीं होगा, एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल्स हैं वो बंद होंगे, उनकी जो क्वालिटी है, गुणवत्ता, वो कंप्रोमाइज होगी, क्योंकि निजी अस्पतालों के पास यदि बजट नहीं होगा, उनके पास आर्थिक रूप से उनकी संबलता नहीं होगी, तो डेफिनेटली वो क्वालिटी कैसे देंगे। तो आगे चल के निजी अस्पतालों का भी हाल वैसा ही हो जाएगा कि सीटी स्कैन की मशीन एक बार ख़राब हुई तो महीनों तक ख़राब है।
तो निजी अस्पतालों की बात कर रहे हैं आप, तो आप ये बताएँ जो राइट टू हेल्थ बिल आ रहा है वो डॉक्टरों पे असर होगा उसका ये फिर बाद में जो हॉस्पिटल्स हैं, जो ऑनर्स हैं, उन पे असर पड़ेगा ये?
सब पे असर पड़ेगा और डॉक्टर्स पे ही नहीं, मैं तो कहता हूँ बाकी जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, आप नर्सिंग स्टाफ है, लैब टेक्नीशियंस है, दवा विक्रेता है, उन सभी पे पड़ेगा, क्योंकि निजी स्वास्थ्य क्षेत्र लाखों डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रोजगार क्रिएट करता है और सबसे बड़ा एम्प्लॉयमेंट क्रिएटर है। तो हेल्थ केयर खासतौर से निजी क्षेत्र से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, चाहे वो नर्सिंग स्टाफ हो, चाहे लैब टेक्नीशियन हो, केमिस्ट शॉप्स हैं, दवा रिटेलर्स हैं और थोक विक्रेता, वो सब इससे कहीं ना कहीं प्रभावित होंगे और उनकी भी आजीविका पे एक संकट है। और एक और बात मैं बताना चाहता हूँ, ये केवल मॉडर्न मेडिसिन वाले चिकित्सकों के लिए नहीं है, इसमें साफ लिखा है एनी सिस्टम ऑफ मेडिसिन, यानी होम्योपैथी के डॉक्टर, आयुर्वेद के डॉक्टर, सिद्धा मेडिसिन के डॉक्टर, यूनानी डॉक्टर, ये सभी इसके दायरे में आएंगे।